Welcome to Varanasi.
अगर आप varanasi विजिट करने की प्लानिंग करें तो varanasi में आपका क्या क्या आइटनरी होना चाहिए, कौन कौन सा Places आपको विजिट करना चाहिए एंड कैसे टूर प्लान करना है varanasi के, वो भी मैं आपको बताऊंगा। एंड कम से कम प्राइसेस में इनफैक्ट कि थाउजेंड से भी कम में आप कैसे varanasi का टू डेज़ का प्लान कर सकते हैं। अब varanasi का मैं टूर प्लान अगर आपको बता रहा हूँ तो इसमें आपका खाना पीना रहना घूमना सारे चीज़ का पैकेज इसमें इंक्लूड होंगे एंड इसी को आप थाउजेंड से भी कम में कैसे घूम सकते हैं पूरा varanasi दो दिन में, वो मैं आपको बताऊंगा। बट हाँ, इसमें varanasi पहुँचने तक का एंड varanasi से अपने घर जाने तक का खर्च आपको अलग से रखना पड़ेगा, क्योंकि आप इंडिया के अलग अलग जगह से आ रहे हैं एंड इंडिया के अलग अलग जगह से अलग अलग ट्रेन का रेट होता है। तो वहाँ से आपका varanasi तक का सफ़र एंड varanasi से अपना घर तक का सफ़र का पैसा आप अलग से रख सकते हैं। तो varanasi, अब मैं मानता हूं कि आप varanasi पहुंच चुके हैं सुबह सुबह।
भैया varanasi में आपका स्वागत है।
तो varanasi में अगर आप पहुंचते हैं अकेले तो वहाँ पे आपको डॉर्मेटरी बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। इनफैक्ट बहुत ही सस्ते रेट में आपको डॉर्मेटरी मिल जाएंगे। इसमें से मैं रिकमेंड करूँगा जिप्सी डायरीज, जहाँ पे मैं रुका था एंड यहाँ पे 160 में मैंने रुका था।
जिप्सी डायरीज नाम के यहाँ पे आपको होटल मिले, मुझे 160 में मिल गया।
तो वहाँ पे आप डॉर्मेटरी सुबह में ले सकते हैं। उसके बाद सबसे पहले आप kashi विश्वनाथ टेम्पल विजिट कीजिए। kashi विश्वनाथ टेम्पल विजिट करने के बाद वहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस में दशाश्वमेध घाट है। दशाश्वमेध घाट आपको विजिट करना चाहिए, ये भी आपको अपने टूर प्लान में रखना चाहिए। उसके बाद यहाँ से आपको अस्सी घाट चल जाना है। अस्सी घाट जाके वहाँ से आप फेरी को बुकिंग कर सकते हैं। फेरी भी आपको काफ़ी सस्ता मिलेगा अगर आप शेयर में लेते हैं तो, एंड अगर आप शेयर की जगह बुकिंग करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ेगा। तो मैंने सेवेंटी रुपीज़ में शेयर में फेरी में बैठा एंड वहाँ से आप सारे के सारे घाट एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो आपने सारा घाट एक्सप्लोर कर लिया, जिसमें मणिकर्णिका घाट हुआ, वहाँ तक आपको बोट लेके जाएगा एंड बहुत सारे चीज़ आपको एक्सप्लोर करवाएंगे। एंड वहाँ का बर्ड्स भी काफ़ी अच्छा लगेगा, मीन्स नदी के ऊपर बर्ड्स काफ़ी सारे रहते हैं, तो काफ़ी अच्छा माहौल लगेगा, वहाँ पे आप बहुत अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं। उसके बाद अस्सी घाट में वापस आने के बाद वहाँ से आप वॉक करते हुए तुलसी घाट की तरफ जा सकते हैं। बीच में आपको काफ़ी अच्छा अच्छा जगह लगेगा, मीन्स घाट में पैदल चलते हुए थोड़ा सा टाइम आप बिताइए एंड तुलसी घाट की तरफ जाइए एंड उसके बाद वहाँ से आप निकल सकते हैं। जैसे वहाँ से निकल जाएंगे तो वहाँ उसके बाद आप दुर्गा मंदिर जा सकते हैं, दुर्गा टेम्पल, जो कि काफ़ी फेमस है एंड ये काफ़ी पुराना टेम्पल है।
अभी जो आप पीछे मंदिर देख रहे हैं यही है दुर्गा कुंड, और इसे एटीन सेंचुरी में बंगाल की महारानी रानी भवानी ने बनाया था।
उसके बाद आप रामनगर फोर्ट जा सकते हैं। रामनगर फोर्ट भी आप पहला दिन में कवर कर सकते हैं, बट अगर आपके पास टाइम नहीं रहा तो आप सेकंड डे में भी रामनगर फोर्ट कर सकते हैं। तो पहला दिन में आपने पूरा दिन भर घूम लिया, उसके बाद शाम का टाइम हो गया, तो शाम का टाइम आपको आ जाना है फिर से दशाश्वमेध घाट में या तो अस्सी घाट में, एंड वहाँ पे आपको गंगा आरती मस्ट विजिट करना ही है। मस्ट विजिट का मीन्स गंगा आरती अटेंड करना ही करना है। मैं मिस कर दिया गंगा आरती क्योंकि कोविड के टाइम गंगा आरती बंद था।
मुझे बहुत ज़्यादा मन था कि गंगा आरती अटेंड करूँ, बट वो नहीं हो पाएगा। वो एक चीज़ होगा जो मैं मिस करने वाला हूँ इस ट्रिप में।
इसके बाद रात का टाइम हो गया। रात का टाइम आप लोकल मार्केट एक्सप्लोर कर सकते हैं जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है। गदौलिया मार्केट हो गया, आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। विश्वनाथ लेन में जो मार्केट है वो पूरा मार्केट आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। यह पहला दिन का हो गया। अब दूसरा दिन बताने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप कैसे कम से कम खर्चे में विजिट कर सकते हैं ये सारे जगह। तो देखिए, आप अगर अकेले तो आप इजीली हिचहाइकिंग कर सकते हैं। तो मैंने काफ़ी ज़्यादा पैसे बचाए हिचहाइकिंग करके, तो एंड वहाँ के लोग काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, तो आपको हिचहाइकिंग करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, बहुत ही जल्दी मिल जाएंगे लोग, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। एंड इसके बाद आ जाते हैं सेकेंड डे में। अब सेकेंड डे में आपको क्या करना है, आप सुबह सुबह निकल जाइए अपने रूम से। आप अगर पहला दिन पूरा थक गए होंगे तो 9-10 बजे आप निकल जाइए एंड सारनाथ पहुंच जाइए। सारनाथ में एटलीस्ट आपको 2 से 3 घंटे लग जाएंगे वहाँ पे पूरा घूमने घूमते घूमते। एंड सारनाथ में आप एक गाइड ले लीजिए, गाइड ले लेंगे तो काफ़ी बढ़िया होगा। गाइड काफ़ी ज़्यादा पैसे मांगेंगे लेकिन आप कम से कम में घूम सकते। लाइक मैंने थर्टी रुपीज़ ओनली गाइड को दिया एंड पूरा घूमा। तो गाइड को आप पैसे देख के वहाँ पे घूम सकते हैं। वहाँ पे काफ़ी सारे चीज़ है, जैसे 2500 ईयर्स पहले बुद्धा जी ने 5 शिष्यों का उद्देश्य दिया था, वो भी टेम्पल है, और भी बहुत सारे टेम्पल है। फिर आपको बुद्धा जी का स्टेचू देखने को मिलता है, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे घूमने का, हैंडलूम सोसाइटी मिल जाएंगे, वहाँ पे भी आप देख सकते हैं। इसके बाद ये आपने पूरा सारनाथ घूम लिया, उसके बाद आपको आ जाना है बी एच यू, जी हाँ बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी आ जाना है। उसके बाद वहाँ पे वहाँ का कैंपस आप थोड़ा सा एक्सप्लोर कर सकते हैं, जो कि आपको घूमने में काफ़ी अच्छा लगेगा, इतना बड़ा यूनिवर्सिटी का। एंड साथ ही वहाँ पे नया काशी विश्वनाथ टेम्पल बना है जो कि काफ़ी बड़ा है, तो वहाँ भी आप जा सकते हैं। इसके बाद आप संकट मोचन टेम्पल जा सकते हैं। तो इतना में आपका पूरा दिन आधा से ज़्यादा पार हो जाएगा। एंड इसके बाद भी अगर आपके पास कुछ टाइम बचता तो आप लाल खान का टॉम्ब जा सकते हैं, तो मैं तो वहाँ भी गया था। एंड बाकी और क्या क्या चीज़ आपको वाराणसी में करना है वो मैं बताता हूँ। आप पान वहाँ का ट्राई कर सकते हैं, केशव पान से आप पान ट्राई कीजिए, काफ़ी बढ़िया। वहाँ का गुलाटी पान ट्राई कीजिएगा। केशव पान जो ओरिजिनल दुकान है, दो जगह, एक लंका में है और एक जगह कहाँ पर वो मुझे ठीक से याद नहीं है, तो दो जगह है केशव पान भंडार, वहाँ से आप पान जरूर ट्राई कीजिएगा। एंड वहाँ का स्पेशल कचौड़ी सब्जी भी ट्राई कीजिएगा, वहाँ का लोकल फूड ट्राई कीजिए। ये सारी चीज़ आप वाराणसी में कर सकते हैं। एंड अगर आप हिचहाइकिंग करके पूरा घूमते हैं तो फिर आप थाउजेंड्स के अंदर ही आराम से घूम सकते हैं पूरा varanasi 2 दिन में, जो कि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। मैंने 1000 के अंदर ही पूरा varanasi एक्सप्लोर किया 2 दिन के अंदर। तो इस टाइप से आप अपना varanasi का टूर प्लान बना सकते हैं। मैंने बता दिया पहला पहला दिन आपको क्या करना है, दूसरा दिन आपको क्या करना है, एंड इस टाइप से आप अपना Budget भी सेट कर सकते हैं एंड ये सारे जगह भी घूम सकते हैं। ऐसे और भी अलग-अलग जगह में जाते रहता हूँ एंड अलग-अलग जगह का टूर प्लान मैं बनाते रहता हूँ, तो इसीलिए आप चैनल सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लीजिएगा। और ब्लॉग्स को तो आपको अगर मज़ा आता है तो फिर देखिएगा ज़रूर।